Principles of Systematics module 97, Identification of Family Salticidae. Family Salticidae के जो मेंबर्स हैं ये एक्टिव प्रीडेटर्स हैं। ये अपने प्रे को पकड़ने के लिए उसको चेज भी कर सकते हैं। अब इसके जो मेंबर्स हैं उनको ग्राउंड पे भी देखा जा सकता है। Family Salticidae के मेंबर्स प्लांट के फोलिएज के ऊपर भी मौजूद होते हैं। क्योंकि ये जंपिंग स्पाइडर्स हैं और इनका प्रे को कैप्चर करने का जो तरीका है उसमें जो ज़्यादा प्रोमिनेंट तरीका है वो जंप करके अपने प्रे को पकड़ना है। ये देखा गया है कि एक स्पाइडर अपनी बॉडी का जो साइज़ है उसके मुकाबले में 50 टाइम ज़्यादा बड़ा जंप लगा सकते हैं अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए। अब जब ये जंप करते हैं तो इनकी जो बॉडी है उसकी ख़ास तौर पर जो इसका एब्डोमेन है वहाँ पे स्पिनर्स मौजूद होते हैं जो कि सिल्क ग्लैंड के साथ अटैच होते हैं। जो सिल्क ग्लैंड है वहाँ से सिल्क प्रोड्यूस होता है। अब जो साल्टिसिडी के जो स्पाइडर्स हैं इस फैमिली से बिलोंग करने वाले स्पाइडर्स वेब तो नहीं बनाते, अपने सिल्क को वेब की कॉन्ट्रैक्शन के लिए तो यूज़ नहीं करते, लेकिन ये जो सिल्क है इसको ये कोर्टशिप बिहेवियर के लिए या फिर ड्रैग लाइन के तौर पर यूज़ करते हैं। उसके साथ जब इन्होंने जंप करना होता है तो इसी सिल्क का इस्तेमाल करते हैं, इसी को सबस्ट्रेट के साथ अटैच करते हैं ताकि इनको प्रोटेक्शन मिल सके। अब जब स्पाइडर्स ने जंप करना होता है तो हमने ये पढ़ा था कि जो स्पाइडर्स हैं इनकी जो टांगों के मसल्स हैं ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं होते, तो इसीलिए इनका जो मैकेनिज़्म है जंप का वो क्या है कि ये अपनी टांगों के अंदर ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ करते हैं, जिसकी वजह से इनकी टांगों के अंदर जब प्रेशर आता है तो उससे ये सबस्ट्रेट के साथ उनको हिट करते हैं और एक बड़ा जंप लगाते हैं और अपने प्रे को कैप्चर करते हैं।
अब ये देखने में आया है कि स्पाइडर्स की बहुत सारी किस्में ऐसे हैं जो कि आंट से बहुत ज़्यादा मिमिक करती हैं। देखने में ये चूंटी की तरह होती हैं, लेकिन एक्चुअली ये स्पाइडर्स होते हैं, क्योंकि जो चूंटी है वो एक इंसेक्ट है और इंसेक्ट की बॉडी के थ्री पार्ट्स होते हैं। उसके अंदर प्रोमिनेंट हेड होता है, थॉरेक्स होता है और एब्डोमेन होता है। जबकि जो स्पाइडर्स हैं इनकी बॉडी के सिर्फ दो ही पार्ट होते हैं, एक सेफेलोथोरेक्स और एक एब्डोमेन। इनके अंदर हेड और थॉरेक्स दोनों फ्यूज करके एक कंबाइंड स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको हम प्रोसोमा या फिर सेफेलोथोरेक्स कहते हैं। उसके बाद एज ए रूल जो Family Salticidae के मेंबर्स हैं ये डायर्नल हैं। डायर्नल का क्या मतलब है कि ये दिन के वक्त एक्टिव होते हैं और ये दिन के वक्त हंटिंग करते हैं, क्योंकि जो इनकी आईज हैं they are specialized to capture their prey during the day light. इसी वजह से इनको डायर्नल स्पाइडर्स कहा जाता है। अब मेजॉरिटी ऑफ जो हंटिंग स्पाइडर्स हैं या जंपिंग स्पाइडर्स हैं ये कार्निवोरस हैं, ये स्मॉल इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं। लेकिन ये देखने में आया है कि कुछ स्पाइडर्स जो इस फैमिली से बिलोंग करते हैं वो प्लांट नेक्टर्स का भी इस्तेमाल करते हैं। मेजॉरिटी जो है इन इस फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले जो मेंबर्स हैं वो कार्निवोरस हैं, गोश्तखोर हैं, स्मॉल इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी स्पीशीज़ हैं जो प्लांट्स मैटर के ऊपर फीड करते हैं, जिसकी एक एग्जाम्पल बगेरिया किपलिंगी है। ये एक साल्टिसिडी फैमिली से बिलोंग करने वाला स्पाइडर है जो कि कार्निवोरस नहीं है, ये प्लांट मैटर्स के ऊपर फीड करता है।